हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग photosynthesis इन हायर प्लांट का फर्स्ट लेक्चर, और इस लेक्चर में हम लोग early experiments के बारे में पढ़ेंगे। बेटा ऑलरेडी हमने, अ, कंप्लीट किया है टॉपिक transport इन प्लांट, उसके मैंने आपको प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस भी कराए थे। सेम चीज हम इसमें फॉलो करेंगे। चैप्टर के लास्ट लेक्चर में हम काफी सारे क्वेश्चंस करेंगे, क्लियर। और इसको मैं आपको इंश्योर करूंगा कि आपको एनसीईआरटी की एक एक लाइन इस चैप्टर की समझ आ जाए, जो बहुत इंपॉर्टेंट है NEET और हमारे पास आपके स्कूल के एग्जाम के लिए। बेटा इंपॉर्टेंट ये होता है कि आप जैसे जिससे पढ़ रहे हैं उसके पढ़ाए हुए टॉपिक्स आपको एनसीईआरटी से रिलेट हो रहे हैं कि नहीं, वो लाइनें आप समझ पा रहे हो कि नहीं, क्लियर है। मान लो स्पीड वेरी कर सकती है, फास्ट स्लो हो सकता है, बट मेनली आपको अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को अंडरस्टैंड करना है ताकि आप एनसीईआरटी की वो लाइंस समझ सकें जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे डायरेक्टली क्वेश्चंस आ जाते हैं। हम लोग कहते हैं कि यार एनसीईआरटी रट लेंगे तो हो जाएगा, रटना नहीं है बेटा, उसको समझना है पहले, फिर वो याद करना है, ठीक है। तो इस बात को लेते हुए हम अपना सेकंड चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं plant physiology का। मिनरल न्यूट्रिशन को हम बाद में करेंगे, अभी कंटिन्यूसली हम तीन चैप्टर पढ़ेंगे, एक photosynthesis, second respiration, third plant growth and development. तो स्टार्ट करते हैं बेटा लेक्चर से। सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं टॉपिक्स, क्या टॉपिक डील करेंगे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपको टॉपिक बताना ताकि आपको ये क्लियर हो जाए हम कुछ भी छोड़ने वाले नहीं हैं। तो अर्ली एक्सपेरिमेंट, ठीक है, photosynthesis कहाँ होती है क्लोरोप्लास्ट में, उसमें डिस्कशन करने वाले हैं। पिगमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे क्योंकि पिगमेंट्स के बारे में कुछ मिसकंसेप्शन है बच्चों की, उसको ठीक करना जरूरी है। फिर हम बात करेंगे लाइट रिएक्शन की, इलेक्ट्रॉन transport जो लाइट रिएक्शन का पार्ट है, और फिर कैसे एटीपी बनती है जिसे हम कहते हैं केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस, इस पे डिस्कशन करने वाले हैं हम लोग। उसके अलावा, उसके अलावा हम लोग बात करेंगे कि एटीपी और एनएडीएच कहाँ यूज होगा, मींस डार्क रिएक्शन। फिर एक प्रॉब्लम होती है बेटा plants के अंदर जिसे photo रेस्पिरेशन कहते हैं, और उसके सॉल्यूशन के फॉर्म में हम लोग सी फोर पाथवे पढ़ेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे बेटा फैक्टर्स अफेक्टिंग photosynthesis. एक टॉपिक है हमारे पास फैक्टर्स अफेक्टिंग photosynthesis, इस टॉपिक को हम लोग डील करने वाले हैं, क्लियर। तो स्टार्ट करते हैं अपना पहला टॉपिक, और मैं इस चीज को आपको एक इंट्रोडक्शन के थ्रू जाऊंगा। सबसे पहले photosynthesis का हमारा एक इंट्रोडक्शन, ध्यान से सुनेंगे बेटा। देखिए, जब हम अर्थ पर अपने आसपास ऑब्जर्व करते हैं तो हमें क्या दिखता है? हमें ये दिखता है कि लाइफ जो है उसमें एनिमल है, प्लांट है, एल्गी है, फंजाई है, ये सारी चीजें हैं। मैं इस बात को इस तरीके से कहता हूं बेटा कि प्लांट जो हैं वो अर्थ पर बेसिस ऑफ लाइफ बनाते हैं, मतलब लाइफ का मेन बेस प्लांट है। इस बात को जरा आप ऐसे ऑब्जर्व करो मेरी बात को कि आप ये सोचो कि आपके अंदर जो कार्बन है वो कभी ना कभी किसी प्लांट ने फिक्स किया होगा।
मतलब वो किसी ना किसी प्लांट ने CO2 की फॉर्म में वो कार्बन लिया होगा, आपने फूड के थ्रू अपने अंदर उसको एब्जॉर्ब किया है, समाउ लाया है। या मैं इस बात को ऐसे बोलता हूं, मेरी बॉडी में कोई ना कोई जो, जो सोडियम है, कैल्शियम है, फॉस्फोरस है, वो कहीं ना कहीं प्लांट ने कभी रूट से एब्जॉर्ब किया था, तब मैंने उसको कंज्यूम करके अपनी बॉडी में लाया। या मैं नाइट्रोजन की बात करूं, वो नाइट्रोजन जो एटमॉस्फेयर में थी, कभी ना कभी किसी बैक्टीरिया ने उसको सॉइल में फिक्स किया था। तो अगर आप ध्यान से सोचो, लाइफ का बेसिस क्या है कि समहाउ प्लांट जो है उस चीज को जिसे हम इनऑर्गेनिक चीज कहते हैं, जैसे कि CO2, उसको ऑर्गेनिक में कन्वर्ट कर पाते हैं जो हमारे यूज की है। तो इस चैप्टर में वही डिस्कशन हम लेकर जाएंगे। तो सबसे पहले अगर मैं photosynthesis को डिफाइन करूं, photosynthesis का एक डेफिनेशन मैं लेना चाह रहा हूं, तो मैं ये कहूंगा बेटा photosynthesis एक्चुअल में एक ऐसा प्रोसेस है, एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें इनऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक CO2 को कन्वर्ट करते हैं, कन्वर्ट इनटू हम कहेंगे ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक फॉर्म में, जिसे आप ग्लूकोज कहते हो। कुछ ऐसा मैं करने वाला हूं, ठीक है, photosynthesis में, क्योंकि हम 10 से एक लेवल ऊपर जाएंगे बेटा, यहां पर थोड़ा सा ऊपर जाएंगे और चीजों को ज्यादा बेटर समझेंगे। देखिए, देखिए ध्यान से देखिए बेटा। दूसरा, अगर आप इस बात को समझ पाओ तो मैंने ये बोला है कि CO2 क्या है, हमारे पास एक इनऑर्गेनिक चीज है, क्लियर, इनऑर्गेनिक है, इसको हमने कन्वर्ट किया है इसमें C six H twelve O six में, इसमें कन्वर्ट किया। ध्यान से देखिए, अगर आप इस चीज को समझ पाए, इस रिएक्शन में मैंने इनऑर्गेनिक को ऑर्गेनिक में कन्वर्ट किया और यहां पर, यहां पर अगर आप देखें हाइड्रोजन ऐड हो रही है। अगर आप देखें कार्बन ऑक्सीजन में अगर मैं 6 लिख दूंगा तो यहां 6 आ जाएगा, ठीक है, लेकिन मेनली क्या हो रही है, हाइड्रोजन ऐड हो रही है। तो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन क्या होगा, हम कहेंगे रिडक्शन। तो अगर मैं कुछ बेसिक पॉइंट पे बात करूं photosynthesis के, तो सबसे पहले मैं कहूंगा इट इज अ रिडक्शन। ये कैसा प्रोसेस है, रिडक्शन है, ठीक है। ये प्रोसेस कैसा है बेटा, रिडक्शन, रिडक्शन है ये प्रोसेस, क्लियर है। रिडक्शन क्यों है, क्योंकि CO2 से आपने क्या बना दिया, ग्लूकोज बना दिया, दैट प्रोसेस इज रिडक्शन, समझ लीजिए इस बात को। दूसरा, रिडक्शन को एनर्जी चाहिए, तो मैं कहूंगा ये एंडोथर्मिक है, चाहे आप सनलाइट से लाओ चाहे कहीं से लाओ, मतलब इसको एनर्जी चाहिए बेटा। रिडक्शन एनर्जी रिक्वायर होता है नॉर्मली, और ऑक्सीडेशन में एनर्जी बनती है।
ध्यान रखिए। तो ये प्रोसेस एक एंडोथर्मिक प्रोसेस है। दूसरा, इसको कराने वाला कौन है? एंजाइम है। तो एंजाइम करा रहा है इसको और कोई चीज बन रही है, तो मैं बोलूंगा ये प्रोसेस एक एनाबॉलिक है। ना व्हाट इज एनाबॉलिक? अगर कोई चीज बनती हो, सिंथेसाइज हो, उसे हम एनाबॉलिक कहते हैं, एनाबॉलिक कहते हैं, और एंजाइम इन्वॉल्व है। तो ये एक तरीके से इसमें एंजाइम इन्वॉल्व है और synthesis हो रही है, चीजों की क्या हो रही है, synthesis हो रही है, ठीक है। एंजाइम इन्वॉल्व है बेटा, एंजाइम इन्वॉल्व है ना, ये कह सकते हैं। और अगर आप ध्यान से देखो, हमारे पास CO2 गैस की फॉर्म में होता है और ग्लूकोज होता है एक्वस की फॉर्म में। समझो इस बात को। तो एक तरीके का ये फिजिकल चेंज भी है, मतलब गैस को आप कन्वर्ट कर रहे हो एक्वस फॉर्म में, ठीक है, क्योंकि ग्लूकोज घुला हुआ होता है पानी में, एक्वस फॉर्म में होगा। तो आप CO2 को कन्वर्ट कर रहे हो किसमें, एक्वस फॉर्म में। तो एक तरीके का क्या है बेटा, ये एक तरीके का ये एनाबॉलिक है, एंडोथर्मिक है, रिडक्शन है। दूसरा हम कहते हैं, एनसीईआरटी ने लिखा है कि ये फिजिको chemical चेंज है, फिजिको chemical चेंज है। फिजिकल चेंज भी हो रहा है और chemical चेंज भी हो रहा है। आप देख रहे हैं कि CO2 का रिडक्शन हो रहा है और ग्लूकोज बन रहा है, जिसमें आपके पास फिजिकल चेंज मतलब गैस कन्वर्ट हो रही है एक्वस फॉर्म में, और chemical बदलाव का मतलब हो गया chemical चेंज भी हो रहा है। chemical चेंज का मतलब ये हो गया कि CO2 से केमिकली एक डिफरेंट कंपाउंड बन रहा है। तो ये एक ओवरव्यू है जो photosynthesis के बारे में आपने समझना है कि photosynthesis बेसिस ऑफ लाइफ कैसे है, क्योंकि ये एक तरीके से इनऑर्गेनिक चीज को ऑर्गेनिक में कन्वर्ट करता है। तो अगर मैं एक सिंपल एडवांटेज की बात करूं, मैं एक सिंपल बात करूं कि क्या हमारे पास रोल है इसका, रोल ऑन अर्थ, हम बात कर रहे हैं बेटा photosynthesis के रोल की, किस पे, अर्थ पे। तो अर्थ पे इसका क्या रोल है photosynthesis का, अगर हम इस चीज को समझ सकें तो हम ये कहेंगे बेटा, हम ये कहेंगे कि photosynthesis अर्थ पे क्या रोल करती है, एक्चुअल में वो बेसिस ऑफ लाइफ फॉर्म करती है, बेसिस ऑफ लाइफ, या मैं कहूंगा सोर्स है ऑर्गेनिक का, सोर्स ऑफ ऑर्गेनिक है। सोचो इस बात को। दूसरा मैं कह सकता हूं बेटा, दूसरा मैं कह सकता हूं कि बेसिकली ऑक्सीजेनिक, ऑक्सीजन इसने प्रोड्यूस किया है। पहले एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन नहीं था, ये plants थे जिन्होंने ऑक्सीजन लाया, ये plants थे जिन्होंने ऑक्सीजन लाया, तो हम कहेंगे ऑक्सीजन प्रोड्यूस किया है। क्लियर हो गई बात? तो ये हो गए हमारे पास दो रोल। अब हम इसके बाद की बात कर सकते हैं बेटा, क्योंकि हम ये समझे, हमने ये समझा बेटा, अब हम photosynthesis की डिटेल पढ़ने जा रहे हैं। ध्यान से सुनना, मैं जो बताऊंगा आपको। photosynthesis की डिटेल जो थी, एक प्रोसेस है ये। ये डिटेल मुझे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू पता चली है, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखें photosynthesis के बारे में हम ये जानते हैं कि photosynthesis के लिए मुझे क्या है, photosynthesis के लिए मुझे रिक्वायर है।
रिक्वायर है CO2, ठीक है, पानी चाहिए, लाइट चाहिए, ये सारी चीजें मुझे चाहिए। क्लियर, ये सारी चीजें मुझे चाहिए। तो photosynthesis के लिए इन चीजों की रिक्वायरमेंट है, इन चीजों की रिक्वायरमेंट है। क्लियर, लाइट चाहिए, फूड चाहिए, मिनरल चाहिए, ये सब कुछ हमारे पास, सॉरी लाइट चाहिए, CO2 हमारे पास, और हम बोल सकते हैं वाटर चाहिए। ये सब कुछ हमें कैसे पता चला? ये सब कुछ हमें पता चला बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू, काफी सारे एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू पता चला। और ये एक्सपेरिमेंट बेटा 1700 कुछ हम कहेंगे मिड एटीन्थ सेंचुरी से लेकर आपके नाइनटीन्थ और ट्वेंटियथ सेंचुरी तक हुए। तो ये एक्सपेरिमेंट्स ने प्रूव किया कि photosynthesis के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। ऐसे कुछ एक्सपेरिमेंट्स हम पढ़ेंगे कि जो चाहिए हमें photosynthesis से रिलेटेड। पर एक चीज समझिए बेटा, इन सारे एक्सपेरिमेंट में कॉमन बात थी। कॉमन बात यह है कि photosynthesis जब हम पढ़ते हैं तो उसके होने का, ध्यान से देखें बेटा, photosynthesis हो रहा है इस बात का मुझे प्रूफ क्या है। जैसे अगर मैं लिखता हूं what is proof of photosynthesis, photosynthesis हो रहा है एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू, तो हम प्रूफ कैसे करेंगे? तो प्रूफ हम दो तरीके से करते हैं। मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, मैं कह रहा हूं हम लोग इतने सारे एक्सपेरिमेंट पढ़ने जा रहे हैं। इस एक्सपेरिमेंट में आपको सबसे पहले ये समझ आना चाहिए कि हम प्रूफ क्या कर रहे हैं, मतलब हम निकालना क्या चाह रहे हैं। उसके लिए अपने दिमाग में ये रखो कि photosynthesis हो रही है, इस बात का क्या प्रूफ है। तो प्रूफ ऑफ photosynthesis, या तो आपको एक्सपेरिमेंट में क्या बन रहा होगा, स्टार्च बन रहा होगा, जिसको आप टेस्ट करेंगे आयोडीन से। समझो ये बेसिक है एक्सपेरिमेंट समझने के लिए। दूसरा आपके पास क्या बन रही होगी, ऑक्सीजन फॉर्म हो रही होगी, जिसको आप क्या देखेंगे, बबल की फॉर्म में बनेगी अगर पानी में है। तो आपको यह समझना है कि अब हम एक्सपेरिमेंट्स पढ़ने जा रहे हैं photosynthesis के, उन एक्सपेरिमेंट्स का ध्यान से सुने, उन एक्सपेरिमेंट्स का होने का प्रूफ क्या रहेगा, या तो उन एक्सपेरिमेंट में स्टार्च बन रहे होंगे या उन एक्सपेरिमेंट में हमारे पास ऑक्सीजन बन रही होगी। क्लियर हो गई बात, ये ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट एक्सपेरिमेंट से, ठीक है। जो कह रहा है एनसीईआरटी कि भाई क्लास टेंथ में हमने बता दिया था, उसने बोला है क्लास टेंथ में हमने बता दिया था, उसका नाम है वेरीजेटेड लीफ। पहले वेरीजेटेड लीफ का मीनिंग समझो। ये लीफ है आपके पास, पहला एक्सपेरिमेंट कह रहा है लीफ है, इस लीफ में हमारे पास इस तरीके से ग्रीन एरियाज हैं और कुछ नॉन ग्रीन एरियाज हैं। ऐसी लीफ को मैं वेरीजेटेड लीफ कह रहा हूं, ऐसी लीफ जिसमें मेरे पास नॉन ग्रीन और ग्रीन एरिया है। हम ये मानते हैं कि खाना जो है, फूड जो है, वो ग्रीन एरिया में बनकर नॉन ग्रीन में मूव करेगा। समझो इसे। तो मेरे पास ग्रीन और नॉन ग्रीन एरिया है। हम ये मानते हैं कि फूड जो है वो ग्रीन एरिया से बनके नॉन ग्रीन एरिया में जाएगा। तो मैं कैसे इसको करूंगा, ध्यान से देखेंगे। मैं एक प्लांट ले लूंगा जिसमें वेरीजेटेड लीफ है। ये प्लांट है, ठीक है। इस प्लांट में कैसी लीफ है बेटा? प्लांट में मेरे पास वेरीजेटेड लीफ है ना, वेरीजेटेड लीफ इसके अंदर है। इस प्लांट को मैं क्या करूंगा, ध्यान से देखो, इसको मैं पहले डार्क में रखूंगा। इसको प्लेस किया मैंने, ये टेंथ में था बेटा एक्टिविटी में, प्लेस्ड इन डार्क। मैं इसको डार्क में रखूंगा। डार्क में रखने से क्या होगा? डार्क में रखा तो क्या हुआ, फूड इसका फिनिश हो गया, जो भी स्टोर्ड खाना था वो फिनिश हो गया। मैंने इसको कुछ दिन के लिए डार्क में रख दिया प्लांट को, तो जितना भी स्टोर्ड खाना था वो सारा यूज हो गया। मतलब इस ग्रीन एरिया का और नॉन ग्रीन एरिया का जो भी फूड था वो फिनिश हो गया। फिर मैंने उसको क्या किया बेटा, अगेन रखा लाइट में। उस प्लांट को अगेन किस में रखा, लाइट में। और फूड जो था, फूड मेरे पास बनना स्टार्ट हो गया, फूड synthesis स्टार्ट हो गई, है ना, स्टार्ट हो गई। तो हम क्या करेंगे, क्योंकि फूड ग्रीन एरिया में बन रहा है, हम देखेंगे कि वो इसमें जाएगा। हम क्या करेंगे, अभी जस्ट मैंने लाइट में रखा है, उस लीफ को मैं किल कर लूंगा। तो लीफ में क्या करूंगा, लीफ को मैं बॉइलिंग इथेनॉल में डालूंगा, पर उससे पहले मैं उस लीफ पर, ध्यान से सुने बेटा, उस लीफ पर मार्क कर लूंगा कि कौन सा मेरे पास वेरीजेटेड एरिया है। ध्यान से सुनेंगे, मेरे पास ये लीफ है, इस लीफ पर मैंने मार्क लगा लिया है कि ये वाला ग्रीन एरिया है और ये नॉन ग्रीन एरिया है। तो हमने सबसे पहले क्या किया, प्लांट लिया, उसको डार्क में रखा, खाना खत्म हो गया, फिर उसको लाइट में रखा, खाना बना। उसके बाद मैंने लीफ को किल कर दिया बॉइलिंग इथेनॉल में। लीफ को जब मैंने बॉइलिंग इथेनॉल में किल किया है, इसका मतलब ये हुआ, अब मैंने किल करा और फिर उस लीफ को बॉइलिंग इथेनॉल में डाल दिया, उससे प्रोसेस रुक गया वहीं पर, ठीक है, क्लियर। और फिर मैंने उसको टेस्ट किया आयोडीन से। तो जब मैंने उसको टेस्ट किया आयोडीन से, तो मैंने पाया कि जो ये मेरे पास, मैंने पाया जो ये ग्रीन एरिया है, ये ब्लू ब्लैक शो कर रहा है। ये ग्रीन एरिया क्या शो कर रहा है, ब्लू ब्लैक। तो इससे ये प्रूफ हुआ बेटा हमारे पास, इससे ये प्रूफ हुआ कि ग्रीन एरिया photosynthesis करता है। अगर मैं इस वाले प्लांट को डालता तो वो मूव कर चुका था ग्रीन से नॉन ग्रीन में। मैंने उससे दोबारा photosynthesis कराई और उसके मूव करने से पहले उसको बॉइलिंग इथेनॉल में डाला, प्रोसेस रुक गया। फिर मैंने मार्क किया हुआ था ग्रीन एरिया, तो उस ग्रीन एरिया में देखा मुझे ब्लू ब्लैक कलर आया, मतलब खाना वहीं बना है। तो ये एक्सपेरिमेंट क्लास टेंथ में था, जिसे हम कहते हैं वेरीजेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट। तो इसमें देख सकते हैं क्या पॉइंट्स हैं एनसीईआरटी में।
To look for the starch formation. देख रहे हो इस एक्सपेरिमेंट का प्रूफ क्या है, क्योंकि हम आयोडीन से चेक कर रहे हैं, हमने कहा स्टार्च। मैंने कहा था सारे एक्सपेरिमेंट को प्रूफ करने के लिए आपको कुछ ना कुछ बेसिक पॉइंट चाहिए, या तो स्टार्च बन रहा होगा या ऑक्सीजन, ठीक है। दूसरा, a variegated leaf that was partially cover with black paper, एक ऑप्शन ये है, ये वाला। दूसरा ऑप्शन ये, आप ऐसे भी कर सकते हो इस एक्सपेरिमेंट को कि आप इसमें हाफ कवर कर लो ब्लैक पेपर से, तो इसमें फूड बनेगा, इसमें नहीं बनेगा। ये दो तरीके से आप कर सकते हैं। तो on testing the these leaves for the presence of starch, ये क्लियर हो जाएगा कि क्या होगा, ग्रीन पार्ट में photosynthesis बनेगी। मतलब हम ये कहना चाह रहे हैं इसको करने के दो तरीके, एक तो ये है कि ग्रीन पार्ट में photosynthesis हो रही है, दूसरा आप लीफ को कवर कर दो हाफ ब्लैक पेपर से, ठीक है, ब्लैक वाले पार्ट में photosynthesis नहीं होगी, आयोडीन के साथ ब्लू ब्लैक कलर नहीं आएगा, दूसरा इस वाले में आएगा। क्लियर? तो एनसीईआरटी ने ये वाला बताया है और ये वाला आपके पास क्लास टेंथ में था। एनसीईआरटी ने कहा है कि ये ओल्ड एक्सपेरिमेंट है जो क्लास टेंथ में आपने पढ़े थे। फर्स्ट ये है, सेकंड मैं आपको ये बता रहा हूं बेटा, सेकंड एक्सपेरिमेंट मैं आपको ये बता रहा हूं, वोन मोल का हाफ लीफ एक्सपेरिमेंट। देखो ये क्या है एग्जैक्टली, ये एक्सपेरिमेंट ये है बेटा, मेरे पास ये एक कंटेनर है, ठीक है, मान लीजिए कंटेनर है या मैं टेस्ट ट्यूब टाइप से ले लेता हूं। ये मेरे पास टेस्ट ट्यूब है, ठीक है, टेस्ट ट्यूब या उससे बड़ी ट्यूब है। इसमें मैंने आ, एक कुछ लिया हुआ है कंटेनर टाइप से, उसमें मैंने केओएच लिया हुआ है। इसमें मैंने क्या लिया हुआ है, केओएच लिया हुआ है, ठीक है। और लीफ को इस तरीके से प्लेस किया है कि लीफ हाफ अंदर है और हाफ बाहर है, मतलब ये आउटसाइड है और वो लीफ क्या है, इनसाइड, और मैंने इसको बाकी कवर कर लिया है, ये पार्ट इनसाइड है। एक्चुअल में केओएच क्या करता है, ध्यान से सुनेंगे, एक्चुअल में केओएच क्या करता है, केओएच CO2 एब्जॉर्ब कर लेता है। CO2 किसने एब्जॉर्ब कर ली, केओएच ने। आप देखिए मुझे photosynthesis के लिए CO2 चाहिए, ये नहीं मिलेगी इसको, इसको CO2 मिल जाएगी बाहर से। तो आपको यहां पर यह समझ आना चाहिए कि केओएच ने CO2 एब्जॉर्ब कर लिया, एब्जॉर्ब करने के बाद CO2 plant को अवेलेबल नहीं हुआ, तो ये वाला जो पार्ट है वो ब्लू ब्लैक नहीं आएगा, ये वाला पार्ट जो है not give blue black colour किसके साथ, आयोडीन के साथ। तो आपने ये सीखा यहां पर। अगर आपसे मैं पूछूं इस एक्सपेरिमेंट में क्या करा आपने, हाफ पार्ट बाहर था, हाफ पार्ट अंदर था। जो हाफ पार्ट अंदर था वो photosynthesis नहीं कर पाया क्योंकि CO2 उसे मिली नहीं। CO2 किसने एब्जॉर्ब कर ली, केओएच ने। दूसरा जो अदर हाफ पार्ट था उसमें ब्लू ब्लैक कलर नहीं आया, यहां ब्लू ब्लैक कलर आया। तो इसमें भी इन्फ्रेंस क्या है, किसके थ्रू कर रहे हैं, स्टार्च के थ्रू। इसका इन्फ्रेंस किसकी इंपॉर्टेंस बता रहा है, इसका इन्फ्रेंस बता रहा है importance of CO2। Importance of क्या बता रहा है बेटा, CO2। ये इन्फ्रेंस है।
और ये भी प्रूफ हो रहा है स्टार्च के थ्रू, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज करते हैं स्टार्च इन्फ्लुएंस है नहीं। क्लियर? देख रहे हो, leaf is enclosed in a, leaf is enclosed in a test tube containing some KOH, है ना। KOH जो रखा हुआ था उसने अदर हाफ जो था वो एक्सपोज टू एयर था, लाइट में रखा मैंने कुछ टाइम के लिए, है ना, क्योंकि लाइट के बिना photosynthesis नहीं होगी। आप, आपको मिलेगा जो एक्सपोज पार्ट है उसमें मेरे पास स्टार्च के लिए पॉजिटिव आएगा। तो हम स्टार्च को एज अ एविडेंस यूज कर रहे हैं और स्टार्च और ऑक्सीजन को यूज करेंगे एज अ एविडेंस। तो ये सेकेंड एक्सपेरिमेंट है जो हमारे पास बेसिकली एनसीईआरटी ने बोला कि आपने ओल्डर क्लासेस में पढ़ा था। अब हमारे पास इलेवेंथ के अकॉर्डिंग कह रहा है कि फर्स्ट एक्सपेरिमेंट जो है वो है प्रिस्ली का bell jar experiment. Priestley, Joseph Priestley, NCERT ने लिखा है, इन्होंने ऑक्सीजन भी डिस्कवर करी थी। तो जोसेफ प्रिस्ली का बेल जार एक्सपेरिमेंट एटीन्थ सेंचुरी में किया हुआ ये एक्सपेरिमेंट, सुनेंगे ध्यान से क्या हुआ। इन्होंने क्या किया बेटा, एक बेल शेप का जार लिया, एक बेल शेप का, ध्यान से सुने, एक बेल शेप का ऐसे जार लिया, इस जार के अंदर ये माइस था और ये कैंडल थी, ठीक है, कैंडल थी बेटा, कैंडल। अब देखो माइस था और कैंडल थी। कुछ टाइम के बाद एनसीईआरटी कहती है कि मेरे पास कैंडल बुझ गई, कैंडल एक्सटिंग्विश्ड, एक्सटिंग्विश्ड मतलब बुझ गई कैंडल, एंड माइस जो हो गया वो सफोकेट हो गया। सफोकेट का मतलब दम घुटने से मर गया कुछ टाइम के बाद। फिर इन्होंने क्या रखा, ये मिंट प्लांट रख दिया अगले सेटअप में। बेल जार का मतलब होता है ग्लास शेप का जार जो बेल शेप का है। तो ये क्या रख दिया बेटा, ये मिंट प्लांट रख दिया, इसने एयर बनाई, ठीक है, तो माइस अलाइव रहा। तो इस एक्सपेरिमेंट में क्या किया है, सेटअप वन जो था, जो मेरे पास सेटअप वन था उसमें उसने क्या रखा, कैंडल और माइस। सेकंड सेटअप में मिंट प्लांट है। अगर आप सेकंड सेटअप देखोगे तो उसमें मिंट प्लांट है, मिंट प्लांट ये रखा बेटा उसने, उसकी वजह से एयर की क्वालिटी रेस्टोर हो गई। तो एनसीईआरटी ने क्या पॉइंट बोला है, एनसीईआरटी ने बोला है कि बर्निंग कैंडल, एक तो burning candle and mice, and mice can destroy air quality. ये डिस्ट्रॉय कर रहे हैं क्या, एयर क्वालिटी को, ये एयर क्वालिटी डिस्ट्रॉय कर रहे हैं बेटा। दूसरा हमारे पास क्या है, दूसरा हमारे पास क्या है, दूसरा है यहाँ पे बात कि अगर आप सेकंड सेटअप में देखो तो मिंट प्लांट ने क्या किया, ये मेन इन्फ्लुएंस है। मिंट प्लांट एक ग्रीन प्लांट है। वाई मिंट लिया, क्योंकि वो कम लाइट में अच्छी ऑक्सीजन बना सकता है, शेड में ग्रो करने वाला प्लांट है। तो मिंट प्लांट can restore air quality, can restore air quality, जो किसने डिस्ट्रॉय कर दी थी? माइस ने। और किसने बेटा? माइस ने और कैंडल ने। ये लाइन एनसीईआरटी लिखती है, तो ये, ये क्या कर सकता है? उसको रेस्टोर कर सकता है। तो इसका अगर मैं आपसे इन्फ्रेंस पूछूँ, आप क्या इससे इन्फ्रेंस निकालोगे, तो आप यहाँ पे पता कर रहे हो इंपॉर्टेंस ऑफ ग्रीन प्लांट। यहाँ पर आप क्या बता रहे हो? इंपॉर्टेंस ऑफ ग्रीन प्लांट बता रहे हो एक तरीके से, ठीक है, ग्रीन प्लांट की इंपॉर्टेंस बता रहे हो। और प्रिस्ली ने जो अपना एक्सपेरिमेंट किया उसमें उसने यही बताया, आप देख सकते हैं, हम लोगों ने कहा था डिस्कस करेंगे, उसने role of air in growth of green plant, ठीक है, ये बताया। दूसरा उसने कहा ऑक्सीजन भी डिस्कवर करी थी, मैंने कहा आपको ये, उसने ये कहा बेटा, उसने बोला, प्रिस्ली ने बोला, ये लिखा हुआ है, plant restore to the air whatever breathing animal and burning candle remove. जिन्होंने बर्निंग कैंडल और ब्रीदिंग एनिमल ने जो एयर हटाई थी उसकी क्वालिटी को वापसी किसने रेस्टोर करा, हमारे पास किसने रेस्टोर किया? मिंट प्लांट ने। ये चीज समझ आ रही है बेटा, ठीक है। सफोकेट हो गया जब उसको क्लोज उसमें रखा और बर्निंग कैंडल बुझ गई, ठीक है। अब हम लोग इससे अगला एक्सपेरिमेंट पढ़ेंगे, next scientist Jan Ingenhousz, clear. तो प्रिस्ली ने किसकी इंपॉर्टेंस बताई? समहाउ, अ, प्लांट की इंपॉर्टेंस बताई कि वो एयर क्वालिटी रेस्टोर कर सकता है। अब देखो जैन इंगेनहाउस ने क्या किया, जैन इंगेनहाउस ने रिपीट किया प्रिस्ली का एक्सपेरिमेंट, रिपीट किया प्रिस्ली का एक्सपेरिमेंट, और कब किया? एक बार किया डे में, एक बार डे टाइम में किया और एक बार किया नाइट में। एक बार नाइट में किया और एक बार उसने क्या किया दिन में। दो बार किया एक्सपेरिमेंट, एक बार दिन में करके देखा और एक बार उसी एक्सपेरिमेंट को उसने रात में करके देखा। समझो इस बात को। तो प्रिस्ली ने क्या किया, वो जो एक्सपेरिमेंट था उसको रिपीट किया एक बार दिन में और एक बार रात में। तो रात में क्या हुआ, even in presence of mint plant, भाई रात में लाइट तो है नहीं, photosynthesis होगी नहीं, presence of mint plant mice killed हो जाएगा बेटा, माइस किल्ड हो जाएगा। आप सोचो खुद से, अगर मैं सेम एक्सपेरिमेंट दिन और रात में रिपीट करूँगा तो माइस बेटा मिंट कब photosynthesis करेगा, मिंट photosynthesis करेगा डे टाइम में, तो रात में तो मर जाएगा वो, ठीक है। तो यहाँ पर तो नॉर्मल माइस अलाइव रहेगा विद मिंट प्लांट, है ना, ये चीज की। अच्छा, विद मिंट प्लांट एक काम तो इन्होंने ये किया। दूसरा इन्होंने क्या किया बेटा, दूसरा इन्होंने क्या किया, एक ग्लास का जार लिया ऐसे, उस ग्लास के जार में एक सबमर्ज प्लांट लिया, सबमर्ज प्लांट लिया ऐसे, Submerge plant, water body plant लिया, उसका नाम था हाइड्रिला। हाइड्रिला क्या होता है, एक एक्वेटिक प्लांट लिया, उस एक्वेटिक प्लांट को, यहाँ पानी है बेटा आसपास, टोटल वाटर है इधर, ठीक है। अब ये ग्लास का जार होगा। इन्होंने क्या किया बेटा, इन्होंने देखा कि इस एक्वेटिक प्लांट पर जिन पॉइंट्स पर हाई लाइट इंटेंसिटी डाल रहे हैं, देखो देर आर फ्यू पॉइंट्स जहां पर हाई लाइट इंटेंसिटी वो आर्टिफिशियली डाल रहे थे, वहां पर ऑक्सीजन के बबल बनने लगे। मतलब वहां पर उनको दिखा कि ऑक्सीजन के हमारे पास ऐसे बबल बन रहे थे उन पॉइंट से। तो क्या किया, रिपीट कर रहा हूं, एक सबमर्ज पानी में डूबा हुआ एक्वेटिक प्लांट लिया जिसका नाम हाइड्रिला था, उस पर जब हाई लाइट इंटेंसिटी डाली तो वहां से ऑक्सीजन के बबल बन रहे थे। तो इन्होंने प्रूफ किया, इन्होंने प्रूफ किया कि ऑक्सीजन के जो बबल थे वो बबल प्रोड्यूस होंगे, produced from, from place where, where light जो होगी, लाइट फॉल करेगी, जो हाई लाइट इंटेंस, मतलब इंटेंस लाइट फॉल करेगी, वहां ऑक्सीजन के बबल बनने लगे। ये उन्होंने देखा। तो समहाउ ये क्या बता रहे हैं बेटा, समहाउ ये इंपॉर्टेंस ऑफ लाइट बता रहे हैं, ये समहाउ इंपॉर्टेंस ऑफ लाइट पे कुछ बात कर रहे हैं ना। अगर मैं इसके इन्फ्रेंस की बात करूं तो इंपॉर्टेंस ऑफ लाइट बता रहे हैं। दूसरा इन्होंने क्या बताया कि ये जो एयर के बबल हैं, एयर के जो बबल बने हैं वो ऑक्सीजन है। अगर आपको क्वेश्चन आता है who discovered oxygen, Priestley, but जो प्लांट बबल बना रहा है वो ऑक्सीजन है, वो किसने प्रूव किया, जैन इंगेनहाउस ने। रिपीट कर रहा हूं, who discovered oxygen, Priestley, chemistry में भी है, लेकिन जो बबल प्लांट बना रहा है वो ऑक्सीजन है, वो किसने प्रूव किया, जैन इंगेनहाउस ने। तो इंगेनहाउस ने ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया और हम इसको देख सकते हैं, एनसीईआरटी बोलती है during similar setup, similar sorry using similar setup, वही सेटअप यूज किया, एक बार उसको किसमें रखा, डार्क में, और एक बार उसको रखा सनलाइट में। जैन इंगेनहाउस ने दे, देखा कि लाइट एसेंशियल है ना, लाइट जरूरी थी, नहीं तो माइस जो था किल हो रहा था, ठीक है, बर्निंग कैंडल वगैरह को इनको रखने के लिए लाइट जरूरी है। दूसरा उन्होंने बोला कि with an aquatic plant showed that in bright sunlight small bubble were formed around the green part. उन्होंने ये बोला ना कि जब लाइट ब्राइट देंगे, इंटेंसिटी ज्यादा देंगे तो छोटे बबल बनेंगे। उन्होंने बोला वो बबल क्या है, ऑक्सीजन, ठीक है। तो उन्होंने दो चीज बोली, लाइट की इंपॉर्टेंस है, दूसरा ऑक्सीजन के बबल बन रहे हैं ग्रीन पार्ट से, ये इनका इन्फ्लुएंस था। प्रिस्ली ने क्या बताया, प्रिस्ली ने बताया green plant can restore oxygen या एयर। दूसरा जैन इंगेनहाउस ने क्या बताया कि लाइट जरूरी है, उसके अलावा ग्रीन पार्ट में से ऑक्सीजन के बबल बन रहे हैं, है ना। उन्होंने ये बोला था एयर क्वालिटी रेस्टोर करता है, किसने, प्रिस्ली ने। इसने स्पेसिफिकली बताया वो बबल ऑक्सीजन के। अब मेरी बात सुनो, ये दोनों एक्सपेरिमेंट का एविडेंस किसके थ्रू आ रहा है, ऑक्सीजन के थ्रू। मतलब हमने कहा था ना photosynthesis हो रही है, इस बात का कुछ प्रूफ लेना पड़ेगा। तो प्रूफ क्या है यहाँ पर? प्रूफ है ऑक्सीजन। प्रूफ क्या है? ऑक्सीजन। अब जरा नेक्स्ट देखो, अगला एक्सपेरिमेंट। अब क्या हुआ बेटा, अब क्या हुआ, जब हमें यह पता चल गया लाइट इंपॉर्टेंट है, तो एक साइंटिस्ट थे टी डब्ल्यू एंगलमैन। टी डब्ल्यू एंगलमैन ने बताया कि यार लाइट इंपॉर्टेंट है, पर देखते हैं कौन सी वेवलेंथ, देखते हैं कौन सी वेवलेंथ इंपॉर्टेंट है। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ऐसा कुछ एक एक्सपेरिमेंट किया बेटा। उन्होंने क्या एक्सपेरिमेंट किया, ध्यान से सुनना। उन्होंने क्या किया, इस चीज को देखो, एक इस तरीके से आपकी टेस्ट ट्यूब ले ली, उस टेस्ट ट्यूब में एक फिलामेंटस एल्गी ली है। Now this is filamentous algae. Filamentous algae होती है जिसमें फिलामेंटस, फिलामेंट हो, मतलब इस तरीके से फिलामेंट हो। फिलामेंटस एल्गी ली, ग्रीन एल्गी थी, उसका नाम क्लैडोफोरा था। हमने प्लांट किंगडम में कहा था कि क्लैडोफोरा वहाँ नहीं लिखा है, लेकिन एनसीईआरटी में लिखा है तो यहाँ लिखा हुआ है। तो उन्होंने फिलामेंटस ग्रीन एल्गी ली जिसका नाम क्या था, क्लैडोफोरा। उन्होंने प्रिज्म लिया, ऐसा प्रिज्म लिया, उस प्रिज्म में से लाइट को पास किया और वो लाइट हमारे पास इस तरीके से सेवन वेवलेंथ में ब्रेक हो गई। इस तरीके से क्या हो गई, सेवन वेवलेंथ में ब्रेक हो गई। तो ये मेरे पास प्रिज्म था, ठीक है, ये सेवन वेवलेंथ में ब्रेक हो गई। जहाँ पर हमारे पास, ध्यान से सुनेंगे, जहाँ पर हमारे पास ब्लू, यहाँ ब्लू वेवलेंथ पड़ी, इधर ब्लू पड़ी और इधर रेड पड़ी, तो वहाँ ज्यादा photosynthesis हो रही। तो इन्होंने ऑब्जर्व किया कि जहाँ पर blue, blue and red region जो है वहाँ पर मोर ऑक्सीजन प्रोड्यूस, ज्यादा ऑक्सीजन बन रही है। कैसे किया देखते हैं। प्रिज्म से लाइट को डिवाइड किया, सेवन वेवलेंथ में आ गया होगा। यहाँ पर जहाँ ब्लू लाइट पड़ी वहाँ पर उन्होंने एक्चुअल में क्या किया हुआ था, सॉल्यूशन में एक खास तरह के ऐसे बैक्टीरिया लिए हुए थे। इन बैक्टीरिया का नाम था एरोबिक बैक्टीरिया। ये एरोबिक बैक्टीरिया थे। ये वाले बैक्टीरिया कौन से थे? एरोबिक। एरोबिक बैक्टीरिया क्या होते हैं? वो बैक्टीरिया जो ऑक्सीजन की तरफ जाएँगे। तो उन्होंने बेटा एरोबिक बैक्टीरिया लिए हुए थे, ये रे एरोबिक बैक्टीरिया। ये एरोबिक बैक्टीरिया जहाँ ब्लू और रेड वेवलेंथ पड़ी वहाँ पर ज्यादा इकट्ठे हो गए। आप देख लो ये ज्यादा है यहाँ पे, यहाँ पर ये ज्यादा है, यहाँ ये ज्यादा है। तो एरोबिक बैक्टीरिया लिए सॉल्यूशन में, एरोबिक बैक्टीरिया वो होते हैं जो ऑक्सीजन की तरफ जाते हैं। ऑक्सीजेनिक का मतलब होता है ऑक्सीजन बनाना, ये नहीं, एरोबिक का मतलब होता है ऑक्सीजन की तरफ जाना। तो एरोबिक बैक्टीरिया जो थे वो कहाँ ज्यादा अटैक हुए, अटैच हुए? एरोबिक बैक्टीरिया अट्रैक्टेड टुवर्ड्स, सोचो अट्रैक्टेड टुवर्ड्स किसकी तरफ? Attracted towards red and blue.
रीजन, क्योंकि वहां पर ज्यादा ऑक्सीजन बन रही थी। तो इससे प्रूफ हो गया, इससे प्रूफ हो गया कि ब्लू और रेड रीजन जो है वो ज्यादा ऑक्सीजन बनाता है। अब अगर मैं इसके, सॉरी, इनके काम को अगर मैं प्रॉपरली और ज्यादा मतलब डिटेल में लेकर जाऊं तो एनसीईआरटी कहती है इन्होंने फर्स्ट एक्शन स्पेक्ट्रम बनाया था, फर्स्ट एक्शन स्पेक्ट्रम बनाया था। ध्यान से सुनेंगे, अगर मैं आपसे कहूं एक्शन स्पेक्ट्रम क्या होता है तो आप कहेंगे ग्राफ टाइप की चीज। एक्शन का मतलब प्लांट के लिए है काम। अगर मैं कहूंगा एक्शन का मतलब प्लांट के लिए है वर्क। प्लांट कौन सा वर्क करता है? photosynthesis. photosynthesis हो रहा है, इस बात के दो प्रूफ थे स्टार्टिंग में बोला, पहला ऑक्सीजन या पहला स्टार्च, सेकंड इज ऑक्सीजन। तो यहां पर photosynthesis का प्रूफ है हमारे पास ऑक्सीजन। तो इसका मतलब मैं अगर एक ग्राफ प्लॉट करूं जिसमें इधर मैं एक्शन दिखाना चाह रहा हूं, एक्शन, एक्शन को किससे दिखाओगे? ऑक्सीजन से। मतलब समझो फोटोस, मैं कह रहा हूं एक्शन स्पेक्ट्रम में ग्राफ प्लॉट करूंगा। एक्शन का मतलब काम, काम का मतलब photosynthesis, photosynthesis का मतलब ऑक्सीजन, ठीक है। तो इस ग्राफ पे मैं ऑक्सीजन का अमाउंट लिख दूंगा, ठीक है, और इस ग्राफ के इस एक्सिस पर मैं वेवलेंथ लिख दूंगा। और मैं ये ऑब्जर्व करूंगा बेटा, मैं ये ऑब्जर्व करूंगा, एक इस तरीके से ग्राफ ऑब्जर्व करूंगा जहां पर मुझे दिखेगा कुछ पर्टिकुलर रीजन पे ज्यादा ऑक्सीजन बन रही है, ठीक है। मैं ऐसा ऑब्जर्व करूंगा कि यहां पर वेवलेंथ ब्लू है और यहां वेवलेंथ रेड है। तो मैंने ये देखा कि ऑक्सीजन का अमाउंट ब्लू और रेड वेवलेंथ पे ज्यादा है। इस तरह के ग्राफ को एक्शन स्पेक्ट्रम कहते हैं। ध्यान से सुन लो बेटा, इन्होंने क्या किया, पहला एक्शन स्पेक्ट्रम बनाया photosynthesis के लिए और वो बनाया क्लोरोफिल के लिए। क्लोरोफिल की एक टाइप होती है उसे क्लोरोफिल ए कहते हैं, ठीक है। तो उन्होंने उसके लिए बनाया और कहा कि ये दोनों का मतलब क्लोरोफिल ए और बी का मैच करता है, वो बाद में देखेंगे, पर मेनली दिमाग में ये बिठाओ एक्शन स्पेक्ट्रम क्या होता है। एक्शन मतलब काम, काम मतलब ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन को हम रिलेट कर रहे हैं कितनी photosynthesis हो रही है। तो इस ग्राफ से आपको क्या पता चलेगा, ब्लू वेवलेंथ पे ज्यादा ऑक्सीजन बन रही है, ज्यादा ऑक्सीजन यहां दिखा रहे हैं, ठीक है, और रेड पे ज्यादा बन रही है। लेकिन हम क्या बोलेंगे, ब्लू और रेड पे ज्यादा ऑक्सीजन बन रही है और उसको हम किससे रिलेट कर रहे हैं, photosynthesis से। तो इसका मतलब ये हुआ कि ब्लू एंड रेड रीजन, इस तरह के ग्राफ को एक्शन स्पेक्ट्रम कहते हैं, give more Photosynthesis give more oxygen which is directly proportional to amount of photosynthesis. ये हमने कर लिया, ठीक है। तो ये बेटा टी डब्ल्यू एंगलमैन का कंट्रीब्यूशन था, जिन्होंने बताया इंपॉर्टेंस किसकी, वेवलेंथ की। प्रिस्ली ने बताया कि मिंट प्लांट रेस्टोर कर रहा है, इनगेनहाउस ने बताया कि लाइट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्लियर, और ऑक्सीजन बन रही है। इन्होंने बताया कि कौन सी वेवलेंथ इंपॉर्टेंट है और एक्सपेरिमेंट किया क्या लेके, एरोबिक बैक्टीरिया लेके, और इस तरह का एक्सपेरिमेंट किया, क्लियर। और हम देख सकते हैं इनके कंट्रीब्यूशन में ये लाइनें जो एनसीईआरटी लिखती है कि यूजिंग अ प्रिज्म स्प्लिट किया लाइट को स्पेक्ट्रल कंपोनेंट मतलब वेवलेंथ में, ग्रीन एल्गी क्लेडोफोरा को प्लेस किया सस्पेंशन में जिसमें एरोबिक बैक्टीरिया था, ठीक है। तो वो जहां इकट्ठा हुआ, कहां इकट्ठे हुए, detect the site of oxygen, कहां ऑक्सीजन बन रही है ये पता किया, ठीक है। उन्होंने देखा कि ज्यादा ऑक्सीजन कहां बन रही है, रेड लाइट पे और ब्लू लाइट पे। उन्होंने पहला एक्शन स्पेक्ट्रम बता, बनाया। एक्शन स्पेक्ट्रम बता दिया आपको क्या था अभी जस्ट, ठीक है। ये लाइंस है एनसीईआरटी के बेटा, ये आनी चाहिए हमें। आगे जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, वॉन सैक। एक्चुअल में वॉन सैक का नाम मिनरल न्यूट्रिशन में भी लिखा हुआ है। वॉन सैक ने क्या ऑब्जर्व किया, इन्होंने क्या ऑब्जर्व किया और क्या इंपॉर्टेंस है, ध्यान से समझेंगे। वॉन सैक ने देखा, वॉन सैक ने देखा कि इन लीफ हमारे पास इनसाइड सेल कुछ ग्रीन स्ट्रक्चर है। उन्होंने नाम नहीं बताया, ग्रीन स्ट्रक्चर है। अब हम जानते हैं वो ग्रीन स्ट्रक्चर क्या है, क्लोरोप्लास्ट। ये बोला वॉन सैक ने, ठीक है, क्लियर, सही है। दूसरा उन्होंने बोला कि उस ग्रीन स्ट्रक्चर में ग्रीन chemical है, उस ग्रीन स्ट्रक्चर में क्या है मेरे पास, ग्रीन chemical है। उस ग्रीन chemical का नाम हम जानते हैं क्लोरोफिल, ठीक है। क्या नाम जानते हैं हम लोग, क्लोरोफिल नाम जानते हैं। क्लियर हो गई बात। फिर उन्होंने बोला बेटा कि वो जो ग्रीन स्ट्रक्चर है, ध्यान से सुनेंगे, वो जो ग्रीन स्ट्रक्चर है हमारे पास और उसमें ग्रीन chemical है, है ना, और उनमें क्या बनता है, ग्लूकोज फॉर्म होता है। तो उन्होंने बोला हमारे पास ग्लूकोज फॉर्म होगा और वो ग्लूकोज कैसे स्टोर होगा, सुनेंगे ध्यान से, वो स्टोर होगा इन फॉर्म ऑफ स्टार्च। तो ये वाला एक्सपेरिमेंट समहाउ स्टार्च बेस्ड था, ठीक है। तो इन्होंने क्लोरोप्लास्ट मतलब लोकेशन की बात करी। अगर आप ध्यान से देखें कि इनका जो इन्फ्रेंस था वो किस पर बेस्ड था, लोकेशन पर और प्रोडक्ट पर, क्या बन रहा है, कहां बन रहा है, ठीक है। Location and product based experiment था। लोकेशन कहां है photosynthesis की और क्या प्रोडक्ट बन रहा है। तो इन्होंने बोला von Sachs provided evidence for the production of glucose, कहां पे उन्होंने बोला वो स्टोर होता है स्टार्च की फॉर्म में। उन्होंने कहा एक स्पेशल बॉडीज हैं, बाद में उसे, अ, क्लोरोप्लास्ट बोला गया, एक स्पेशल chemical है, उनका नाम क्लोरोफिल रखा गया और ये बताया गया ग्लूकोज स्टार्च की फॉर्म में स्टोर होता है। क्लियर, ये चीज समझ आ रही है? ये वॉन सैक का कंट्रीब्यूशन है। अब हमने पढ़ लिए चार एक्सपेरिमेंट्स जो ऑलरेडी एनसीईआरटी में गिवन थे। फिफ्थ बहुत important and it is contribution of Van Niel, है ना। वैन नील, वैन नील बेटा कंट्रीब्यूशन इसलिए बहुत सिग्निफिकेंस है क्योंकि इसने समहाउ बैक्टीरिया के अंदर होने वाली photosynthesis को एक्सप्लेन किया। तो एनसीईआरटी बोलती भी है कि ये एक, एक माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे, माइक्रोबायोलॉजिस्ट, क्लियर, माइक्रोबायोलॉजिस्ट जो काम करते हैं माइक्रोब्स पे, है ना, लाइक बैक्टीरिया, फंजाई, इन पे, ठीक है, बैक्टीरिया, फंजाई, वायरस, प्रोटिस्टा, इनमें, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया बेटा, इन्होंने सिग्निफिकेंस दिया कि कैसे photosynthesis की इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो इन्होंने क्या कैसे टॉपिक को बताया, ध्यान से सुनेंगे, ध्यान से देखो बेटा। जब मैं, अ, photosynthesis को डिफाइन करता हूं या देखता हूं तो मेरे पास दो स्टेप होते हैं। photosynthesis को मैं दो स्टेप में देखता हूं, ध्यान से देखना बेटा। पहले स्टेप में, फर्स्ट स्टेप में मैं क्या करता हूं, फर्स्ट स्टेप में मैं पानी को तोड़ता हूं और एक कंपाउंड मान लीजिए एक्स है, ध्यान से देखें बेटा। फर्स्ट स्टेप जिसे मैं लाइट रिएक्शन कहता हूं, उसमें पानी को ब्रेक करेंगे और पानी की हाइड्रोजन इसको दे देंगे। तो मेरे पास एक्स के साथ ए एच आ गया, एक्स के साथ क्या आ गया, एच आ गया, और ये अलग हो गया कौन, ऑक्सीजन। अब देखो इसे हम कहते हैं लाइट रिएक्शन। तो photosynthesis में दो रिएक्शन होते हैं, पहला होता है लाइट रिएक्शन। लाइट रिएक्शन में मेन क्या होता है बेटा, हमारे पास वाटर ब्रेक करता है, पानी टूट गया। पानी टूटने को कहते हैं पानी की ऑक्सीडेशन होना। ऑक्सीडेशन क्यों कह रहा हूं, क्योंकि रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन हो रही है, इसमें से रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन हो रही है, इसलिए मैं ऑक्सीडेशन कह रहा हूं। दूसरा स्टेप हम कह रहे हैं डार्क रिएक्शन। डार्क रिएक्शन में क्या होगा, डार्क रिएक्शन में जो ये कंपाउंड बना है ये जाकर CO2 को हाइड्रोजन देगा। हमने जब चैप्टर स्टार्ट किया था तो हमने कहा था photosynthesis एक रिडक्शन है, तो यहां ये हाइड्रोजन इसको देकर रिडक्शन करेंगे, तो इसका मतलब यहां पर क्या हो रही होगी, रिडक्शन हो रही होगी। और आप देख रहे हो यहां क्या कर रहे हैं, पानी को तोड़ रहे हैं, ऑक्सीडेशन है। तो यहां पर CO2 से ये बना, तो यहां पर मेरे पास क्या बन गया, ग्लूकोज, और ये वापसी X बन गया जो यहां यूज होगा फिर से। तो ये डार्क रिएक्शन है। तो हमने कहा photosynthesis दो स्टेप में होता है, लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन में, ठीक है, दो स्टेप में होता है। लाइट रिएक्शन जो होगा वो बेसिकली सनलाइट की वजह से होता है, जिसमें पानी टूटता है। पानी का मेन रोल अगर आप सोचो, वाटर का मेन रोल क्या है, मेन रोल क्या है बेटा पानी का, मेन रोल है डोनर ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का डोनर होना।
और डार्क रिएक्शन में CO2 की रिडक्शन से ग्लूकोज बनाते हैं। ठीक है, तो हमने कहा photosynthesis के दो स्टेप है, light reaction, dark reaction. Light reaction में पानी टूटकर अपनी हाइड्रोजन दे देगा और oxygen as a by product बनेगा, बाई प्रोडक्ट बनेगा। ठीक, दूसरा हमने कहा डार्क रिएक्शन में CO2 ये। ठीक है, अब इन्होंने क्या ऑब्जर्व किया, इन्होंने कहा कि देर आर सर्टेन बैक्टीरिया, मेरे पास कुछ ऐसे बैक्टीरिया हैं, उन्होंने ऑब्जर्व किया जिनमें ये लाइट रिएक्शन जो है उसमें कोई और कंपाउंड यूज कर देते हैं H2S, और यहां पर X है तो आप देख सकते हो XS तो आ जाएगा जो डार्क रिएक्शन में यूज होगा, पर बाई प्रोडक्ट में सल्फर है, ये बाई प्रोडक्ट है। तो इन्होंने कहा कि बेटा ऐसा जरूरी नहीं है कि लाइट रिएक्शन में हमेशा पानी टूटे, ये जरूरी नहीं है। plants में ऐसा होता है मानते हैं, पर इट इज नॉट कंपल्सरी कि लाइट रिएक्शन में पानी टूटे। तो इनकी एक ऑब्जर्वेशन जिस पे मैं बात कर सकता हूं, मैं ये कह सकता हूं other than, other than H two O, other than H two O, H two S can be, can be donor of hydrogen in some bacteria, in some bacteria, और उन बैक्टीरिया के नाम है हमारे पास, उन बैक्टीरिया के नाम है, सुनना ध्यान से, उन बैक्टीरिया के नाम है ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया, ऐसे नाम है बेटा, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया, ऐसे नाम है। अब ये नाम एक जगह और लिखे आपके एनसीईआरटी में, सेल वाले चैप्टर में इंक्लूजन बॉडी करके एक टॉपिक है वहां। तो हम उसने बोला कि कुछ ऐसे बैक्टीरिया हैं जहां पर डोनर क्या यूज हो सकता है, H2S। तो फिर रिपीट करते हैं, हम कह रहे हैं photosynthesis दो स्टेप में होती है, लाइट रिएक्शन, डार्क रिएक्शन। उसने कहा, सॉरी इन्होंने कहा पानी जो है वो सोर्स ऑफ क्या है, हाइड्रोजन है, उसकी जगह H2S use कर सकते हैं। डार्क रिएक्शन कॉमन रहेगा, फर्क किसमें रहेगा, सिर्फ लाइट रिएक्शन में। फर्क किसमें रहने वाला है, सिर्फ लाइट रिएक्शन में। ये चीज समझ आ रही है बेटा, सिर्फ लाइट रिएक्शन में प्रॉब्लम मतलब डिफरेंस आएगा, ये चीज दिमाग में बिठाओ अपने। ठीक हो गई बात, यहां तक समझ आ गई। यहां से पहली ऑब्जर्वेशन क्या है, donor of hydrogen can be H2S, तो बाई प्रोडक्ट अलग हो जाएगा। जैसे अगर मैं, अगर मैं डोनर किसको यूज करूं, देखो अगर मैं डोनर यूज करूं, donor is, donor is H2O, तो बाई प्रोडक्ट क्या है, बाई प्रोडक्ट इज ऑक्सीजन। और अगर मैं यूज करूं डोनर इज H2S, तो बाई प्रोडक्ट क्या है बेटा, बाई प्रोडक्ट है सल्फर। तो ये दो तरह की अलग-अलग photosynthesis होती हैं, इसे कहते हैं एन ऑक्सीजेनिक। एन का मतलब एब्सेंस, ऑक्सीजन बनना, ऑक्सीजन नहीं बन रहा है, तो इस वाली को हम क्या बोल देंगे, ऑक्सीजेनिक। तो इसका मतलब photosynthesis भी अलग-अलग हो गई, एक ऑक्सीजन बनाने वाली और एक ऑक्सीजन नहीं बनाने वाली। ये पहला इन्फ्रेंस था उसके काम का। दूसरा उन्होंने बोला कि सोर्स ऑफ ऑक्सीजन क्या है, ऑक्सीजन कहां से आ रही है। सोर्स ऑफ ऑक्सीजन इज पानी, वाटर। देख रहे हो, अगर आप रिएक्शन देखो, सोर्स ऑफ ऑक्सीजन क्या है, पानी है, उसी से मेरे पास ऑक्सीजन आ रही है। ये देखते हुए उन्होंने photosynthesis की इक्वेशन को करेक्ट किया। कैसे करेक्ट किया? ये जो इक्वेशन है ये रॉन्ग है, इसको करेक्ट किया। कैसे? देखो बेटा, उन्होंने कहा कि आपने ये इक्वेशन पढ़ी है six C O two plus six H two O, यहां पे C six H twelve O six plus six O two. अगर आप ध्यान से देखो यहां पर टोटल बारह ऑक्सीजन है, लेकिन यहां पर सिक्स ऑक्सीजन है, और सारी की सारी ऑक्सीजन कहां से आ रही है? पानी से। सारी की सारी ऑक्सीजन कहां से आ रही है? पानी से। ये गलत है इक्वेशन, क्योंकि इससे ये प्रूफ हो रहा होगा कि कुछ कार्बन डाइऑक्साइड की ऑक्सीजन होगी यहां पर। तो हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को ऐसे लिखेंगे, आ, हमारे पास सिक्स सी ओ टू, ठीक है, और उसको चेंज करके लिख देंगे twelve H two O. Clear? बाकी हम लिख रहे हैं, देख लो, C six H twelve O six plus six की जगह अब सिक्स ओ टू, यहां पर मैं एक्स्ट्रा क्या लिख दूंगा, सिक्स एच टू ओ। तो इसका मतलब ये है अब सारी की सारी ऑक्सीजन किससे आ रही है? पानी से, ठीक है। तो ये इन्होंने प्रूफ किया, इन्होंने प्रूफ किया कि सारी की सारी ऑक्सीजन कहां से आ रही है? पानी से आ रही है, ठीक है। और ये करेक्ट इक्वेशन थी, ये रॉन्ग इक्वेशन है। क्लियर? ये वाली इक्वेशन रॉन्ग है। रॉन्ग क्यों है? क्योंकि यहां पर सिक्स ऑक्सीजन है या ट्वेल्व ऑक्सीजन है। बैलेंस कैसे करेंगे? यहां ट्वेल्व चाहिए, तब ये सारी की सारी ऑक्सीजन इससे आ रही होगी। ये इस तरीके से इन्होंने प्रूफ किया। क्लियर? लेकिन इन्होंने एक टेक्निक यूज करी, डायरेक्ट प्रूफ नहीं किया। टेक्निक का नाम था radio isotope tracer technique. Technique का नाम क्या था? Radio isotope tracer technique. ये टेक्निक यूज की गई। इस टेक्निक में क्या किया गया, ध्यान से सुनना। इस टेक्निक में पानी जो प्लांट को दिया गया उसमें ऑक्सीजन ओ एटीन थी। देखो ध्यान से सुनो बेटा, नॉर्मल ऑक्सीजन कौन सी होती है?
नॉर्मल ऑक्सीजन होती है ओ सिक्सटीन, ओ सिक्सटीन। इन्होंने कौन सी ली? इन्होंने ली रेडियो आइसोटोप वाली, वो आ गई मेरे पास ओ एटीन, देख रहे हो ओ एटीन। तो हमारे पास इन्होंने यूज किया रेडियो आइसोटोप ट्रेसर टेक्निक, ये टेक्निक यूज करी इन्होंने, रेडियो आइसोटोप ट्रेसर टेक्निक, ये टेक्निक यूज कर दी जिसमें इन्होंने देखा कि जो पानी है हमारे पास, पानी जो है वो ओ एटीन, ओ एटीन वाला पानी लिया, मतलब इसमें एटीन है, मतलब रेडियो एक्टिव वाला यूज किया उन्होंने, ठीक है। अब देखो ये पानी प्लांट को दिया, प्लांट को दिया तो इन्होंने देखा कि प्लांट में जो ऑक्सीजन बाहर निकली वो ओ एटीन वाली थी। इसका मतलब जितनी भी ऑक्सीजन है वो सारी की सारी किससे आ रही है? पानी से आ रही है। तो इस तरीके से उन्होंने पता किया कि जो, जो ऑक्सीजन है वो सारी की सारी किससे आ रही है? पानी से, और कहीं रेडियो एक्टिविटी मिली नहीं, ग्लूकोज में नहीं मिली, अगर मैंने ऐसा किया। क्लियर? यहां तक समझ आ रही है बेटा? ये चीज क्लियर है? ठीक है, ये चीज क्लियर है। तो वैन नील के दो इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन थे। पहला उन्होंने बताया photosynthesis की दो टाइप होती है, ऑक्सीजनिक और एनऑक्सीजनिक। एनऑक्सीजनिक photosynthesis बैक्टीरिया में होती है कुछ में, क्लियर। दूसरा उन्होंने बताया कि जो ये photosynthesis की इक्वेशन इसको करेक्ट करने की नीड है, क्योंकि पानी जो है वो ओनली सोर्स है किसका? ऑक्सीजन का। ये हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन रहा वैन नील का। इसके बाद हम एनसीईआरटी देखें और उन्होंने कुछ ऐसा किया, देख लेते हैं। ये कौन थे? माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे। इन्होंने ग्रीन पर्पल ग्रीन बैक्टीरिया पे काम किया। इन्होंने कहा कि पानी जो है, देखो पानी को एच टू ए लिख दिया इन्होंने। एच टू ए का मीनिंग है एच टू ओ और एच टू एस, इसके लिए कॉमन वर्ड यूज कर दिया एच टू ए। सही है, देख पा रहे हो, क्लियर। तो उन्होंने कहा H two O is hydrogen donor पानी में, और उन बैक्टीरिया में हमारे पास क्या हो सकता है, सल्फर या सल्फेट, कुछ और कंपाउंड, ठीक है, सल्फर सल्फेट बाई प्रोडक्ट और कुछ और कंपाउंड यूज कर सकते हैं सल एच टू एस के अलावा भी, ठीक है। और दूसरा उन्होंने उस इक्वेशन को बैलेंस किया that oxygen evolve by green plant come from पानी, वाटर, ठीक है। उसने उन्होंने उस इक्वेशन को बैलेंस किया जो क्या थी, अनबैलेंस थी, जो हमारे पास क्या थी, अनबैलेंस। क्लियर है, यहां तक समझ आ गई। अब हम क्या देखेंगे बेटा, अब हम क्या देखेंगे, हम एक छोटा सा टॉपिक समझेंगे, क्योंकि हमने साइंटिस्ट का कंट्रीब्यूशन जान लिया है। अब हम ये जानेंगे photosynthesis की एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, इसको जानेंगे। ध्यान से देखें बेटा, ये मेरे पास प्लांट बनाया मैंने ऐसे, ये लीफ है, ठीक है, ये लीफ है। इस लीफ को, लीफ के अंदर मैं खास तरह का सेल बना रहा हूं। उस सेल का नाम है, ध्यान देंगे बेटा, उस सेल का नाम है मीजोफिल सेल। ये मैंने एक सेल बना दिया है, प्लांट सेल।
उस सेल का नाम ही उसका वैक्यूल है और ये न्यूक्लियस हो सकता है। इस सेल का नाम है मीजोफिल सेल। तो याद रखें लीफ के अंदर कौन सा सेल है जिसमें photosynthesis होती है, उसे हम कहते हैं मीजोफिल सेल। मीजोफिल सेल इसको डाइकॉट में दो टाइप में डिवाइड करते हैं, स्पॉन्जी एंड पैलिसेड। सबसे पहले समझो बेटा, photosynthesis लीफ में होती है, इसके अलावा ग्रीन स्टेम में हो सकती है। दूसरा मैंने क्या किया, मीजोफिल सेल जो है वो सेल है जिसको हम स्पॉन्जी और पैलिसेड पैरेन्काइमा में डिवाइड करते हैं डाइकॉट में, वो मीजोफिल ही होते हैं। अब मीजोफिल सेल में मेरे पास एक स्ट्रक्चर है जिसका नाम क्लोरोप्लास्ट है। यहां photosynthesis होती है क्लोरोप्लास्ट में। तो क्लोरोप्लास्ट को अगर मैं ड्रॉ करता हूं, ध्यान से देखेंगे, क्लोरोप्लास्ट को अगर मैं ड्रॉ करता हूं तो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर है, डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है, आउटर और इनर मेम्ब्रेन। देखें ध्यान से, this is outer membrane and this one is inner membrane. ये क्लोरोप्लास्ट की इनर मेम्ब्रेन है, दोनों लिपिड बाइलेयर है। इनमें क्या होता है बेटा, एक फ्लैट स्ट्रक्चर्स होते हैं मेम्ब्रेन के बने हुए, ऐसे ये फ्लैट स्ट्रक्चर्स होते हैं ऐसे, इस तरीके से, ठीक है। इस सिंगल स्ट्रक्चर को मैं थाइलाकॉइड कहता हूं, थाइलाकॉइड, ऐसे स्ट्रक्चर को थाइलाकॉइड कहता हूं। ये स्ट्रक्चर अगर बहुत सारे हैं, बहुत सारे इस तरीके से लगे हुए हैं कॉइन के जैसे, तो इसे ग्रैनम कहते हैं। और थाइलाकॉइड कौन सा हो गया, ग्रैनल, ग्रैनम में प्रेजेंट ग्रैनल, समझ लो ये ग्रैनल थाइलाकॉइड बोल दिया। तो हमने कहा इस सिंगल को थाइलाकॉइड बोलेंगे, इस पूरे स्ट्रक्चर को ग्रैनम कह रहे हैं। और इससे मैंने क्या करा, इससे अच्छा एक थाइलाकॉइड ऐसा है जो अलग से ऐसे प्रेजेंट है, इन्हें हम क्या नाम देते हैं, स्ट्रोमल थाइलाकॉइड, या एक और वर्ड यूज कर सकते हैं स्ट्रोमल लैमिली, स्ट्रोमल लैमिली, ठीक, क्लियर। ये मेरे पास क्लोरोप्लास्ट की डिटेल है। क्लोरोप्लास्ट का अपना डीएनए होता है जो बैक्टीरिया जैसा होता है, अपने उसके राइबोसोम भी होते हैं, क्लियर है, अपने उसके राइबोसोम भी होती है प्रोटीन बनाने के लिए, क्लियर। यहां पर जो जगह है इसको हम स्ट्रोमा कहते हैं, जो लिक्विड जैसा जो जो है माइटोकॉन्ड्रिया में मैट्रिक्स कहते हैं, यहां पर स्ट्रोमा कहते हैं। तो ये सब जगह स्ट्रोमा है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है बेटा, आपको ये पता होना चाहिए कि स्ट्रोमा में होगा डार्क रिएक्शन, स्ट्रोमा में क्या होगा, डार्क रिएक्शन, और थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन पर पिगमेंट लगे रहेंगे। थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन पर मेरे पास क्या लगे रहेंगे, पिगमेंट। तो थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन पर जब पिगमेंट लगे हैं तो यहां पर मेरे पास लाइट रिएक्शन होगा। तो हमने क्या पढ़ा, डार्क और लाइट रिएक्शन की लोकेशन पढ़ी। डार्क रिएक्शन होगा स्ट्रोमा पे और लाइट रिएक्शन होगा किस पे, थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन पे। ये चीज क्लियर है, लाइट और डार्क रिएक्शन। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज एनसीईआरटी ने एक बात बोली है बेटा, एनसीईआरटी ने कहा है कि जैसे मान लो ये सेल है मेरे पास, this is cell, उसने बोला कि position of chloroplast is not fixed. अगर इवनिंग होती है तो इवनिंग में क्लोरोप्लास्ट खुद को ऐसे लगाते हैं क्योंकि इवनिंग में लाइट ऐसे आती है, देखिए, और आफ्टरनून में क्लोरोप्लास्ट डायरेक्ट लाइट इंटेंसिटी से जल ना जाए तो वो उसको इस तरीके से लगाते हैं। तो इवनिंग में chloroplast parallel to cell structure लगाते हैं, ऐसा मेरे पास आफ्टरनून में होता है क्योंकि position of chloroplast can change, chloroplast can change in cell. और हमने कहा था कैन चेंज, हमने कहा था ये होगा कैसे, साइटोप्लाज्मिक उससे, साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग से, उससे होगा ये। ये चीज क्लियर है। तो क्लोरोप्लास्ट की पोजीशन बदल सकती है सेल के अंदर। अब आपके लिए एक सवाल है, इस टॉपिक को मैं स्टॉप कर रहा हूं, यहां से हम पिगमेंट्स के बारे में पढ़ना स्टार्ट करेंगे लाइट रिएक्शन नेक्स्ट क्लास में। क्वेश्चन ये है बेटा, लाइट और डार्क रिएक्शन दो स्टेप है photosynthesis में, कौन सा स्टेप photosynthesis को कंट्रोल करता है? ये आपके लिए क्वेश्चन है और इसको बिल्कुल आंसर करें, चाहे कमेंट में चाहे जैसे आप कर सकें। बेसिकली कमेंट में बताइए कि लाइट और डार्क रिएक्शन में कौन सा स्टेप photosynthesis को कंट्रोल करता है। नेक्स्ट क्लास में मैं इसका आंसर जरूर करूंगा, नहीं तो मैं कमेंट में आपको बता दूंगा कि एग्जैक्टली क्या है। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं और उसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं लाइट रिएक्शन और पिगमेंट्स की डिटेल।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.